नमस्कार दोस्तों, हम लोगों को लगता है कि बॉलीवुड में लोग सिर्फ इसलिए जाते हैं कि वो एक्टर बन सके, डायरेक्टर बन सके या फिल्मों से जुड़े दूसरे डिपार्टमेंट्स में काम कर सके, लेकिन ऐसा नहीं है। यहाँ पर लोग किसी खास मकसद से भी आते हैं। आज हर कोई जानता है कि बॉलीवुड में ढेरों इलीगल काम होते हैं और ये सिर्फ मैं अकेला नहीं बोलता हूँ, बहुत सारे लोगों ने ये बात खुल के बताई है। बॉलीवुड के अंदर के लोग भी समय-समय पर ये बातें बोलते रहते हैं कि बॉलीवुड के अंदर इलीगल काम होते हैं। रॉ ऑफिसर एन के सूद है, जो कि यूट्यूब पे वीडियोज़ भी बनाते हैं। उन्होंने अपने चैनल पर कई कलाकारों के देश विरोधी एक्टिविटीज़ के बारे में खुलकर बात की है। बॉलीवुड में वैसे तो बहुत सारे इलीगल काम होते हैं, लेकिन कुछ काम ऐसे हैं जिनकी वजह से देश के नेता और मंत्री भी इन फिल्मी कलाकारों को गोद में बिठा के रखते हैं। सिर्फ नेता और मंत्री ही नहीं, बिजनेसमैन, क्रिकेटर्स और दूसरे फील्ड के अमीर लोग भी इन्हीं वजहों से बॉलीवुड से याराना बना के रखते हैं। यही वजह है कि बॉलीवुड के अगेंस्ट ज़्यादातर नेता मंत्री चुप रहते हैं। बॉलीवुड से कोई अपने रिश्ते कभी नहीं बिगाड़ता। उसकी सबसे बड़ी वजह में से एक वजह यह है मनी लॉन्ड्रिंग और हवाला का पैसा। रुपयों को एक देश से दूसरे देश में इलीगल तरीके से भेजना ही हवाला कहलाता है। देश में शायद ही कोई इंडस्ट्री ऐसी हो जहां के लोग अपनी ब्लैक मनी को बॉलीवुड में इन्वेस्ट ना करते हों। यही वजह है कि यहाँ पर नए-नए लोग आते रहते हैं और जेब में एक रुपया हुए बिना भी फिल्में प्रोड्यूस करने लगते हैं। आज मैं जिस फिल्म प्रोड्यूसर की बात करूंगा वो है दिनेश विजन। दिनेश विजन ने कई सफल फिल्में प्रोड्यूस की है और पिछले छः सात सालों में एक बड़ा नाम बनकर उभरा है। दिनेश विजन की पिछली लाइफ बहुत सीक्रेट है। ये कौन है, कहाँ से आया है, इसके पेरेंट्स, परिवार, सब कुछ इतना छिपा के रखा गया है कि विकिपीडिया से भी कुछ पूछो तो वो भी इधर-उधर देखने लगता है, जैसे उससे एलियंस के बारे में पूछ लिया हो। लेकिन सोशल मीडिया के ज़माने में कोई इंसान सब कुछ छिपा ले, ये इतना पॉसिबल नहीं है, खासकर तब जब इंसान एक पब्लिक पर्सनैलिटी हो। दिनेश विजन का जन्म हुआ था 1980 को मुंबई, महाराष्ट्र में। पिता कई अलग-अलग कंपनियों में डायरेक्टर है और फिल्मों से भी जुड़े हुए हैं और माँ एक हाउसवाइफ है। दिनेश की एक बहन है जिसका नाम है पूजा और एक भाई भी है जो कि बड़ा भाई है। दिनेश की स्टडी मुंबई से ही हुई थी। पढ़ाई खत्म करके इसने बैंक की जॉब करनी शुरू कर दी। बैंक में एज ए क्लर्क इसने अपनी जॉब स्टार्ट की थी। बैंक में कई बड़े फिल्मी कलाकारों का भी आना जाना था, तो वहीं इसकी मुलाकात हुई होमी अदजानिया से, जो कि एक फिल्म डायरेक्टर है। उसने being Cyrus, Cocktail, Hindi Medium जैसी फिल्में बनाई हैं। होमी अदजानिया पर अंडरवर्ल्ड से रिश्ते रखने के भी आरोप लगते रहे हैं और कहा जाता है कि वो बॉलीवुड में ब्लैक मनी को वाइट मनी में कन्वर्ट करने का काम करता है। होमी और दिनेश की बैंक में दोस्ती हुई तो होमी ने जो है दिनेश को फिल्मों में आने को कहा और फिल्म प्रोड्यूसर बनने को बोला।
पहले थोड़ी फिल्म प्रोड्यूसर के बारे में बात करता हूँ। वैसे तो ज़्यादातर लोगों को पता होगा, लेकिन फिर भी कुछ लोग होते हैं जो सिर्फ किताबों में और अपने परिवार में ही ज़्यादा घुसे रहते हैं, तो उन्हें इधर-उधर की बातों का ज़्यादा ज्ञान नहीं होता है। ऐसे लोगों को भी प्रसाद बांटना ज़रूरी है ताकि लोग ज्ञान से वंचित ना रहें। एक फिल्म प्रोड्यूसर कभी भी 100% पैसा अपनी जेब से नहीं लगाता है। अगर फिल्म 500 करोड़ में बनी है या सिर्फ 10 करोड़ रुपए में प्रोड्यूस हुई है, तो उसका जो सारा पैसा होता है, ज़्यादातर पैसा जो होता है वो मार्केट से उठा के लगाया जाता है। मतलब कई बार प्रोड्यूसर जो है फिल्म बनाने के लिए इंटरेस्ट पर पैसे लेता है और फिल्म जब तक रिलीज होकर कमाई ना करने लगे तब तक वो उन पैसों का इंटरेस्ट देगा, यानी पूरा पैसा जो है इंटरेस्ट के साथ वापस करना होता है। कई बार ऐसा होता है कि फिल्में फ्लॉप हो जाती हैं, प्रॉफिट तो रणवीर सिंह के कपड़ों की तरह गायब हो ही जाता है, बल्कि फिल्म अपनी कॉस्ट भी नहीं निकाल पाती है। उस कंडीशन में भी प्रोड्यूसर को जो है वो इंटरेस्ट वाले पैसे चुकाने होते हैं विद 100% इंटरेस्ट। यही वजह है कि आपने पहले के समय में बहुत सुना होगा कि किसी फिल्म मेकर ने कोई फिल्म बनाई, फिल्म फ्लॉप हो गई तो उसका घर बिक गया या वो कर्जे में आ गया। लेकिन ये चीज़ें उन्नीस सौ पिचासी या नब्बे से पहले पहले होती थी और उसके बाद बहुत कम ऐसा सुनने में आया होगा कि किसी एक्टर या डायरेक्टर या प्रोड्यूसर ने कोई फिल्म बनाई और वो फिल्म के फ्लॉप होने के बाद कर्जे में आया हो। सोहेल खान इसका एग्जाम्पल है। बंदे ने एक से बढ़कर एक डिजास्टर मूवी प्रोड्यूस की है, लेकिन मजाल है कि आज तक एक रुपये का भी कर्जा हुआ हो। लेकिन पहले के समय राज कपूर सिर्फ एक फिल्म के प्रोड्यूस करने पर, एक फिल्म के फ्लॉप होने पर रोड पर आ गया था और उसका घर तक बिक गया था, उसकी बीवी के गहने भी गिरवी रख गए थे। राज कपूर ने मेरा नाम जोकर बनाई थी, मार्केट से इंटरेस्ट पर पैसा लिया, लेकिन फिल्म बनते बनते पाँच छः साल लग गए और फिल्म की जो कॉस्ट थी वो बहुत ज़्यादा हो गई थी, डबल कॉस्ट हो गई थी। जिसके बाद फिल्म फ्लॉप हुई तो राज कपूर के घर समेत बीवी के गहने भी बिक गए। इस तरह अमिताभ बच्चन ने भी अपनी प्रोडक्शन कंपनी शुरू की थी तो वो भी जो है फ्लॉप फिल्मों की वजह से घाटे में आ गई थी और अमिताभ कर्जे में डूब गया था और बाद में अमिताभ ने अपने आप को बैंकरप्ट घोषित कर दिया था। हालांकि अपने आप को बैंकरप्ट घोषित करने के पीछे भी बहुत बड़ा खेल खेला जाता है, लेकिन वो मैं आपको फिर किसी और वीडियो में बताऊंगा। ये दिनेश विजन की वीडियो है और अभी उसकी ही बात कुछ नहीं हो पाई है। दिनेश विजन की बात करनी ज़्यादा ज़रूरी है, अगर वो बुरा मान गया तो फिर उसको मनाते फिरो। प्रोड्यूसर्स और बैंकरप्ट के खेल के बारे में मैं आपको किसी और वीडियो में डिटेल में बताऊंगा, जिसमें मैं प्रोड्यूसर्स के बारे में बताऊंगा। अभी बस एक ओवरव्यू दे रहा हूं। प्रोड्यूसर्स मार्केट से पैसे लेते हैं और इसके अलावा अलग-अलग लोग भी फिल्म प्रोड्यूसर्स के थ्रू अपना पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं। बदले में ये लोग भी इंटरेस्ट लेते हैं, लेकिन ये लोग मार्केट में बैठे प्रोफेशनल्स नहीं होते हैं जो इंटरेस्ट का काम करते हैं। ये लोग छुटपुट होते हैं जो बस किसी के कहने से या अपने शौक के लिए कभी-कभी पैसे इन्वेस्ट करते हैं। इन्हें भी फिल्म के हिट या फ्लॉप से कोई लेना देना नहीं होता है, इन्हें भी बाद में पैसे चाहिए फुल इंटरेस्ट के साथ में।
लेकिन मार्केट का पैसा या ऐसे लोगों का पैसा हर किसी को नहीं मिलता है कि कोई भी मुंह उठा के आएगा कि हाँ भाई मैं जो है प्रोड्यूसर हूँ, मैं प्रोड्यूसर बनना चाहता हूँ, मुझे ब्याज पर पैसे दो। ऐसे लोगों को धक्के मार के ऑफिस से बाहर कर दिया जाता है। ऐसे लोग जिन्हें कोई नहीं जानता है उन्हें कोई भी एक रुपया उधार पे या ब्याज पे नहीं देता है। लेकिन साल 2004 में दिनेश विजन ने बैंक की जॉब छोड़ी और 2005 में बीइंग साइरस नाम से एक फिल्म बनाई और इसमें सैफ अली खान और नसीरुद्दीन शाह जैसे बड़े लीड एक्टर लिए। दिनेश ने फिल्मों में आते ही 5-6 करोड़ रुपए की फिल्म बनाई और फिल्म बुरी तरह से फ्लॉप हो गई और लेकिन बावजूद इसके इस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ा। इसके बाद 2008 में हाईजैक नाम से एक और फिल्म बनाई, वो भी बुरी तरह से फ्लॉप हुई। साल 2009 में फिर से सैफ को लेकर इसने लव आजकल नाम से फिल्म बनाई, लेकिन ये फिल्म सक्सेस हुई। उसी साल 2009 में दिनेश ने सैफ अली खान के साथ में इल्यूमिनाती प्रोडक्शन हाउस की शुरुआत की और लव आजकल उसी बैनर की पहली मूवी थी। दिनेश और सैफ ने कई फिल्मों में साथ में काम किया, लेकिन ज़्यादातर फिल्में फ्लॉप थी। सैफ से अलग भी इसने कई फिल्में बनाई, लेकिन साल 2014-15 तक इसकी ज़्यादातर फिल्में डिजास्टर थी। लेकिन बावजूद इसके ये कभी भी लॉस में नहीं गया, बल्कि सैफ अली खान ने इसके साथ में फिल्म प्रोडक्शन कंपनी कैसे खोल ली वो भी एक सीक्रेट ही था। हालांकि 2004 में दिनेश ने अपनी खुद की प्रोडक्शन कंपनी खोली थी जिसका नाम था मैडॉक फिल्म्स। दरअसल दिनेश विजन फिल्मों में आया ही सिर्फ इस वजह से था कि उसे ब्लैक मनी को वाइट करने का काम करना था। शुरुआती फिल्में फ्लॉप हुई तो इसे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, क्योंकि उन फिल्मों के फ्लॉप होने से इसे नुकसान तो कुछ हुआ ही नहीं था, बल्कि उल्टा इसको फ़ायदा हुआ था। ब्लैक मनी को वाइट करने के लिए इसे कमीशन मिला था और बदले में फिल्म प्रोड्यूसर बन गया, वो अलग। सैफ अली खान के साथ में फिल्मों में भी यही काम किया। दो नंबर के पैसे को फिल्मों में इन्वेस्ट किया और अपना कमीशन लेके करोड़ों में कमाई करता रहा। 2015 में बदलापुर फिल्म के बाद में इसके दिन बदलने शुरू हुए और इसकी फिल्में जो है यहाँ से सफल होनी शुरू हो गई, या कह सकते हैं इसको एक पहचान मिलनी शुरू हुई। ऐसा भी नहीं है कि इसकी 2014-15 के बाद सारी फिल्में सक्सेस रही थी, लेकिन इन फिल्मों ने इसे असली पहचान दी थी। हिंदी मीडियम, राब्ता, स्त्री, लुका छुपी, बाला, लव आजकल टू और अंग्रेजी मीडियम, ये ऐसी फिल्में थी जिनसे दिनेश विजन को पहचान मिली कि हाँ, बॉलीवुड में इस नाम का भी जंतु फिल्में बनाता है। राब्ता फिल्म इसकी एकमात्र डायरेक्ट की हुई फिल्म है जो इसने डायरेक्ट की थी। वो फिल्म इसने डायरेक्ट क्यों की, वो भी इतने बड़े बजट की मूवी, उस पर एक अलग से वीडियो लाऊंगा क्योंकि उसका एक बहुत खास रीजन था। दिनेश विजन, इसकी बहन पूजा विजन और फादर प्रेम विजन, सभी लोग लो प्रोफाइल रहकर लोगों की काली कमाई को वाइट मनी में कन्वर्ट करने का काम करते हैं।
दिनेश विजन और दीपिका पादुकोण की नज़दीकियों की एक समय पर बहुत चर्चा होती थी, लेकिन कभी भी खुलकर इन लोगों के बारे में खबरें नहीं आई। दीपिका वैसे भी मौके पर चौके मारने के लिए फेमस रही है और यही वजह है कि दीपिका बड़े बजट की फिल्मों को चुटकियों में अपने बिस्तर में घुसा लेती है। दीपिका से मोह भंग होने के बाद में कृति सेनन इसकी फेवरेट बनी हुई है। कृति की ज़्यादातर फिल्में दिनेश विजन ने ही प्रोड्यूस की है, खासकर पिछले चार पाँच सालों में। दिनेश का किसी से अफेयर नहीं था, ना कृति से और ना ही दीपू आंटी से। ये बिजनेसमैन है, प्योर बिजनेसमैन, एक हाथ देता है एक हाथ लेता है। दिनेश विजन ने 2018 में प्रमिता तंवर नाम की एक लड़की से शादी की है। प्रमिता एक Dubai based real estate business woman है जो इंडिया और दुबई जैसे देशों में रियल एस्टेट में डील करती है। प्रमिता कौन है और इसकी शादी कैसे हुई, ये भी एक अलग वीडियो में, क्योंकि वीडियो अब जो है काफ़ी ज़्यादा लंबी हो गई है। इस वीडियो को और ज़्यादा लंबी करूंगा तो आप लोग बोर हो जाएंगे। दिनेश विजन ऐसा अकेला प्रोड्यूसर नहीं है जो बाहर से खाली हाथ आया और यहाँ आके करोड़ों की फिल्में बनाने लगा और फिल्में फ्लॉप होने पर भी इन्हें कोई नुकसान नहीं हुआ, इन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ा, ना कर्जे में आया और ना ही किसी तरह का लॉस हुआ। फिल्में प्रोड्यूस करना बिना ये सोचे कि फिल्म सक्सेस होगी या फ्लॉप, ये भी एक बड़ा बिजनेस है। देश के हर पार्टी के कई बड़े नेताओं के अरबों रुपए बॉलीवुड में इन्वेस्ट होते हैं और ये सारी की सारी ब्लैक मनी होती है। बड़े-बड़े नेता, मंत्री, इसके अलावा बिजनेसमैन, क्रिकेटर्स और दूसरी इंडस्ट्री के लोग भी अपनी काली कमाई को वाइट मनी में कन्वर्ट करने के लिए बॉलीवुड का ही सहारा लेते हैं, क्योंकि बॉलीवुड इस मामले में सबसे सेफ जगह है। यही वजह है कि ये सारे के सारे समय-समय पर एक दूसरे की गोद में बैठे दिखाई दे जाते हैं। दिनेश विजन की प्रोड्यूसर्स बनने की इस कहानी में इतना ही। जल्दी मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।